Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो इलेक्ट्रिकल ब्रांच के थर्ड सेमेस्टर का जो नया सिलेबस है उस सिलेबस के अनुसार आपको कितने सब्जेक्ट पढ़ने होंगे और किस सब्जेक्ट का exam होगा, साथ ही किन सब्जेक्ट का आपका प्रैक्टिकल होगा। साथ ही आपको नया सिलेबस जो है आपको हम Telegram पर प्रोवाइड करा देंगे, तो आप लोग Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो में आपको बताएंगे हम कि कौन कौन सा सब्जेक्ट है जिसको आपको अधिक ध्यान देकर पढ़ना होगा और जो कुछ सब्जेक्ट हैं जिसको अगर आप नहीं भी पढ़ते हैं तो आसानी से उस exam में पास हो जाएंगे। और साथ ही आपको इस वीडियो में हम बताएंगे कि जो सिक्स जो थर्ड सेमेस्टर का जो सब्जेक्ट है उसमें कौन कौन सा बुक बेस्ट रहेगा। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए। देखिए, अगर हम सिलेबस की बात करें तो जो सिलेबस हम लोगों ने पढ़ा था वही आपको भी पढ़ना होगा। देखिए, जो सिलेबस अभी मतलब कि आप जब यूपी बीटी वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको सिलेबस देखने को मिलेगा और वही सिलेबस से आपको पढ़ना है। देखिए, सिलेबस जो चेंज होगा वो जो नए स्टूडेंट आएंगे इस बार एडमिशन लेंगे फर्स्ट सेमेस्टर के लिए, उनका सिलेबस चेंज होगा, लेकिन आप लोग जो पिछला सिलेबस पढ़ते आए हैं वही सिलेबस आपको पढ़ना होगा। तो Telegram पर हम सिलेबस को प्रोवाइड कर देंगे, आप वहाँ से आप देख करके एकदम मतलब कि चैप्टर वाइज आप अपना तैयारी कर सकते हैं। तो आपको थर्ड सेमेस्टर में, जैसे कि आप लोगों को सेकंड सेमेस्टर में भी पढ़ा होगा अप्लाइड मैथ, तो ये थर्ड सेमेस्टर में भी आपको पढ़ना होगा अप्लाइड मैथमेटिक्स थर्ड, ये सब्जेक्ट है आपका। और इसके लिए आप लोग एशियन का बुक या फिर एशियन का बुक अधिकतर नहीं चलता है मैथ का, अधिकतर बुक जो होता है सार्थक का चलता है कॉलेज में, तो आप लोग सार्थक का बुक परचेज कर सकते हैं। और मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको खूब प्रैक्टिस करना होगा, तभी आप इसमें फिफ्टी आउट ऑफ फिफ्टी ला पाएंगे। और इस बार exam जो होगा ऑनलाइन नहीं होगा, तो आप लोग अच्छे से तैयारी करना अभी से स्टार्ट कर दीजिए। बाकी बुक का pdf जो है हम जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। अब आपका दूसरा जो सब्जेक्ट है आप यहाँ पर देख सकते हैं, दूसरे सब्जेक्ट का नाम है इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन एंड मेजरमेंट। देखिए, इंग्लिश नाम आप लोग याद रखिए, ज़्यादा बेटर होता है कि हिंदी जो हिंदी जो होता है इसका कठिन होगा, लेकिन इंग्लिश जो है सरल, इसको शॉर्ट में बोलते हैं ई I am. तो आप लोग उसको याद रख लीजिएगा। आपका दूसरा सब्जेक्ट है इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन एंड मेजरमेंट और इसको शॉर्ट में बोलते हैं ई I am. तो इसके लिए भी आप सार्थक या एशियन की बुक को प्रीफर करते हैं हम, आप वही बुक परचेज कर लीजिए, बाकी उसमें अच्छे से दिया रहेगा। अगर इस बुक के बारे में थोड़ा सा आपको बताएं तो इस जो ये जो बुक है इसमें आपको जितने भी आप उपकरण देखते हैं, जैसे वो उपकरण चाहे आपका हो गया अमीटर हो गया, या फिर वोल्ट मीटर हो गया, या फिर मेगर हो गया, अर्थ टेस्टर हो गया, इन सब उपकरण के बारे में आपको पढ़ना होगा। साथ ही उसका डायग्राम क्या होगा, कार्य सिद्धांत क्या होगा, ये सब क्वेश्चन exam में पूछे जाते हैं। सबसे अधिक आपको बता दें, अगर ये बुक आप पढ़ते हैं तो आप लोग सबसे अधिक तैयार करना डायग्राम, क्योंकि डायग्राम जो अगर आप exam में पूछता है, जैसे मान लीजिए पूछता है मेगर क्या है, चित्र सही समझाइए, तो आप मेगर के बारे में कितना भी लिख देंगे आपको दो नंबर से अधिक नहीं मिलेगा जब तक आप उसको चित्र की सहायता से नहीं समझाएंगे। तो जो ये सब्जेक्ट है इसमें बहुत सारे डायग्राम है, लगभग बीस से पच्चीस डायग्राम होंगे। आप लोग उस डायग्राम को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अगर आप डायग्राम तैयार कर लेते हैं तो exam में अच्छा मार्क ला पाएंगे।
अब देखिए आपको जो तीसरा सब्जेक्ट है पढ़ना है वो सब्जेक्ट का नाम है electrical and electronics engineering materials. Subject का शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं हम ट्रिपल ई एम। यही एक सब्जेक्ट है थर्ड सेमेस्टर में, यही एक सब्जेक्ट है आपका जो थर्ड सेमेस्टर है उसमें जो कि स्टूडेंट नहीं पढ़ते हैं। ये सब्जेक्ट देखिए बिल्कुल थियोरेटिकल टाइप है, जैसे उसमें पूछ लेता है चालक के गुण क्या हैं, चालक क्या है, कुचालक क्या है, अचालक क्या है, तो इन सब चीज़ों के बारे में पूछा जाता है। और जहाँ तक आप सभी कॉलेज या फिर अपने कॉलेज जैसे हम लोग पढ़े थे तो ये ये सब्जेक्ट जो है बिल्कुल लास्ट में हम लोग एक मंथ या फिर सीरीज़ वगैरह लेके पढ़ लेते हैं तो भी इसमें पास हो जाते हैं, क्योंकि इसमें केवल लिखना होता है, थ्योरी थ्योरी टाइप का होता है, इसलिए इसको ज़्यादा नहीं पढ़ते हैं लोग। लेकिन हम आपको बताएंगे कि आप लोग इसको भी पढ़ लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है ये। U P P C L J E या फिर कोई भी किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं आप टेक्निकल संबंधित, तो ये सब्जेक्ट आपके लिए बहुत ही मायने रखता है। अब अगर अगले सब्जेक्ट की बात करें तो अगला सब्जेक्ट है आपका डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। ये बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है आप लोग आप लोगों के लिए और इसका जो है प्रैक्टिकल भी होता है और प्रैक्टिकल में आपको बहुत सारी जानकारी दी जाएगी। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स देखिए इसमें क्या होता है, आप लोगों ने अगर कंप्यूटर कोर्स वगैरह किया होगा तो इसमें तो होता है ना कि बाइनरी नंबर होता है, तो बाइनरी से संबंधित जितने भी मतलब डिजिटल डिजिटल का मतलब होता है डिजिटल नंबर क्या होता है जीरो वन, इस पर आधारित जितने भी मतलब कि चैप्टर्स वगैरह बनते हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से, वो सब गेट वगैरह जैसे नॉर गेट हो गया, एंड गेट हो गया, ट्वेल्थ में आप लोगों ने पढ़ा होगा बुलियन व्यंजक, इस सब चीज़ों के बारे में इस बुक में पढ़ना होता है। और इस एक यही एक सब्जेक्ट ऐसा है, अगर आपका आपके पास अच्छा नॉलेज है तो अगर आप अच्छे से इस बुक को पढ़ते हैं तो आप फिफ्टी आउट ऑफ फिफ्टी ला सकते हैं। मैंने खुद डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में हमारे थर्टी नाइन नंबर थे, बहुत अच्छे से पढ़े थे, लेकिन थोड़ा सिलेबस जो था क्वेश्चंस जो थे आउट ऑफ सिलेबस आ गए थे, इसलिए नंबर ज़्यादा नहीं आया। तो अगर आप लोग इसको अच्छे से पढ़ते हैं तो आप फिफ्टी आउट ऑफ फिफ्टी को नंबर ला सकते हैं। अब अगर हम नेक्स्ट सब्जेक्ट की बात करें तो आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है आपका इलेक्ट्रिकल मशीन। ये शायद आपको पहली बार मिल रहा होगा, आपको इलेक्ट्रिकल मशीन ये फर्स्ट है। जैसे ही आप फोर्थ सेमेस्टर छोड़ के फिफ्थ में जाएंगे तो आपको इलेक्ट्रिकल मशीन सेकंड भी देखने को मिलेगा। इलेक्ट्रिकल मशीन फर्स्ट जो है इसका प्रैक्टिकल एग्जाम भी होता है। इसमें बेसिकली आपको जो डी सी मोटर हो गया उसको आपको पढ़ना है, D C shunt motor, D C series motor, ये ये सब मोटर के बारे में आपको पढ़ना है। तो ये भी सब्जेक्ट ईजी है, थोड़ा सा ध्यान लगा के पढ़ना होगा, इसमें भी अच्छे क्वेश्चन नंबर आ सकते हैं। इसके बुक के लिए आपको प्रीफर करेंगे कि आप सार्थक का बुक मत लीजिएगा, एशियन का बुक अगर आप लेते हैं तो आपको डीपली नॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि आप लोगों ने ट्वेल्थ में जो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होता है, मतलब विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का सिद्धांत होता है, उसको अच्छे से नहीं पढ़ा होगा, तो इसी पर आधारित होता है इलेक्ट्रिकल मशीन जो सब्जेक्ट होता है। तो ये बुक आप लोग एशियन का लीजिएगा। अब अगर हम नेक्स्ट सब्जेक्ट की बात करें तो हमारा अगला सब्जेक्ट है वो है एनवायरमेंटल स्टडीज़। एनवायरमेंटल स्टडीज़ एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि पढ़ते ही नहीं है कोई स्टूडेंट, केवल थोड़ा सा सिलेबस देख लेंगे तो आपको जानकारी हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। बाकी अगर आपके कॉलेज में पढ़ाया जाता है तो आप लोग पढ़ लीजिए, अच्छा चीज़ है एनवायरमेंटल स्टडीज़, अच्छा सब्जेक्ट है, इसमें भी आप अच्छा नंबर ला सकते हैं। ये कॉमन सब्जेक्ट है, बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है। तो इसमें आपको केवल जो कठिन सब्जेक्ट है वो आपका हो गया डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, मैथ और मशीन। ये तीन सब्जेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसके लिए तीन सब्जेक्ट जो कि आपका बताया डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल मशीन और ई I am, ये तीन सब्जेक्ट क्या हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
अब हम बात कर लेते हैं कि किन सब्जेक्ट का आपको प्रैक्टिकल एग्जाम देना होगा। तो सबसे पहले आपको ई I am का जो है प्रैक्टिकल एग्जाम देना होगा और साथ ही डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का भी प्रैक्टिकल एग्जाम देना होगा। साथ ही एक सब्जेक्ट और है वो आपको दिखा देते हैं, इलेक्ट्रिकल मशीन जो सब्जेक्ट है इसका भी आपको प्रैक्टिकल मतलब फाइल वगैरह बनाना पड़ता है। तो ये तीन सब्जेक्ट आपके सामने हैं, electrical instrument and instrumentation and measurement कहने का मतलब ई I am, और दूसरा है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स और तीसरा है इलेक्ट्रिकल मशीन। तो ये तीन सब तीन सब्जेक्ट आपको प्रैक्टिकल एग्जाम देने होंगे और जो छः सब्जेक्ट हैं उसको आपको मेन एग्जाम होगा आपका। अब थोड़ा सा हम सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। अब अगर हम सिलेबस की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेबस में पूरा दिया गया है। अप्लाइड मैथमेटिक्स थर्ड जो है आपका, इसमें देखिए देखिए इसमें पढ़ना है मैट्रिक्स पढ़ना है, आप भी पढ़ना है, ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा फिर इलेवंथ में। पहला चैप्टर है मैट्रिक्स आपको पढ़ना है। मैट्रिक्स के बाद पढ़ना है डिफरेंशियल कैलकुलेशन पढ़ना है। फिर देखिए आप यहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ना है, इन इंटीग्रल कैलकुलेशन पढ़ना है, प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स पढ़ना है। तो आपका अप्लाइड मैथमेटिक्स हो गया। फिर इलेक्ट्रिकल मतलब कि जो सब्जेक्ट है दूसरा ई I am जो हमने आपको बताया, ई I am में देखिए आपको क्या पढ़ना है। ई I am में देखिए पढ़ना है introduction to electrical measuring instrument. तो आप लोग एक बार pdf हम आपको भेज देंगे Telegram पर, आप लोग देख लीजिएगा तो आपको थोड़ा सा पता हो जाएगा, बेसिक नॉलेज हो जाएगा कि हमको किस सब्जेक्ट में क्या क्या बेसिकली पढ़ना है। बाकी अगर आप जिस सब्जेक्ट की क्लास चाहते हैं आप लोग बता दीजिए, उस सब्जेक्ट को हम पूरा कंप्लीट करा देंगे आपके एग्जाम होने से पहले, क्योंकि इसके प्रॉपर नोट्स हमारे पास हैं थर्ड सेमेस्टर के भी फिफ्थ सेमेस्टर के भी। तो आपको हम notes time to time provide करते जाएंगे ताकि आप लोग अपना अच्छे से पढ़ाई कर सकें। तो आप लोग Telegram डिस्क्रिप्शन लिंक में Telegram चैनल का लिंक दिया गया है, आप लोग उसको ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप इसमें बेसिकली ज़्यादातर अधिकतर इलेक्ट्रिकल ब्रांच से संबंधित जितने भी पढ़ाई से रिलेटेड मटेरियल्स होते हैं, न्यूज़ होते हैं, वो सब आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।